धन वैभव, दाम्पत्य जीवन, ग्रस्त सुख, क्या आपकी गर्लफ्रेंड आपकी वाइफ बनेगी, आपका बॉयफ्रेंड आपका हस्बैंड बनेगा, या आपका अफेयर अनसक्सेसफुल रह जाएगा? क्या आप ज़िंदगी में तरक्की करेंगे, भौतिक सुखों को एंजॉय करेंगे, लग्जरी कंफर्ट्स को एंजॉय करेंगे? इन सब डोमेन्स के जो प्लैनेट हैं उनका नाम है वीनस, यानी कि शुक्र। शुक्र अपना साइन चेंज करने जा रहे हैं, एग्जाल्टेड साइन पाइसिस को छोड़कर एरिस साइन में ट्रांजिट करेंगे 25 APRIL 2024 से 19 MAY 2024 तक। हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, दिस इज AMMIT KAPUR। दोस्तों, आज मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ भौतिक सुख और दाम्पत्य जीवन के प्लेनेट शुक्राचार्य, दैत्य गुरु शुक्राचार्य के ट्रांजिट के बारे में, जो कि 25 APRIL को होने जा रहा है। देखिए, शुक्र जो है हर हिसाब से कलयुग में आपके भौतिक सुखों को रिप्रेजेंट करता है, आपके कंफर्ट्स को रिप्रेजेंट करता है, आपके दाम्पत्य जीवन, सेक्सुअल लाइफ, आपका भौतिक सुख, आपका, हम बोल सकते हैं आपकी सुंदरता, आपकी ब्यूटी, आपकी चार्मनेस, आप कितने हैंडसम हैं। क्या आपका अफेयर चल रहा है पिछले पाँच सात सालों से, तो वो अफेयर क्या शादी में कन्वर्ट होगा या नहीं होगा, ये सब शुक्र के डोमेन है। कई बार आपने सुना होगा कि स्कूल टाइम से ही अफेयर था, फिर कॉलेज में भी रहा और कॉलेज के बाद शादी हो गई, उसके बाद दो तीन बच्चे हो गए। आज की डेट में वो कपल जो है बड़ी अच्छी ज़िंदगी रन कर रहा है, क्योंकि हॉरोस्कोप में वीनस जो है वो राहु केतु से पीड़ित नहीं है, या सूर्य से कंबस्त नहीं है, या मंगल के साथ शुक्र की युति नहीं है। अगर आपके बर्थ चार्ट में वीनस टू नंबर यानी कि Taurus sign, seven number Libra sign या ट्वेल्व नंबर पाइसिस साइन में है और राहु केतु की कोई भी पांचवीं, सातवीं या नाइन्थ आस्पेक्ट शुक्र के ऊपर नहीं है, या शुक्र सूर्य के साथ, चंद्रमा के साथ, मंगल के साथ या केतु के साथ कंजक्शन में नहीं है, तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा जाएगा, छोटी उम्र में आपकी शादी हो जाएगी। अगर शुक्र आपका four number Cancer, five number Leo, six number Virgo, nine number Sagittarius का है, तो डेफिनेटली आपकी शादी में, मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी। देखिए, दो चीज़ें हैं, एक तो वीनस के इस हाउस में प्लेस्ड है वो, दूसरा वीनस किस प्लेनेट के साथ कंजक्शन में है। अगर डिग्री कली शुक्र सूर्य के साथ सात डिग्री के घेरे में आ रहा है, सेवन डिग्री के यू नो घेरे में आ रहा है, तो मैरिटल लाइफ में बड़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। स्किन डिजीज़ आपको रह सकता है, या आपके शरीर में पानी जो है वो कम हो सकता है, या हम बोल सकते हैं स्किन प्रॉब्लम हो जो है वो शादी के बाद आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। दंपत्य जीवन अच्छा नहीं जाएगा, स्पाउस के साथ अच्छी नहीं बनेगी। लेकिन ऐसे लोग जो होते हैं बहुत ज़्यादा आर्टिस्टिक नेचर के होते हैं। ये भी मैंने देखा है कि अगर सूर्य शुक्र इकट्ठे हैं और डिग्री कली साठ डिग्री से दूर है, दस बारह डिग्री का कंजक्शन है, तो ऐसे लोग जो हैं वो फिल्म इंडस्ट्री में भी देखे जाते हैं, बॉलीवुड हॉलीवुड में भी होते हैं, इन्फ्लुएंसर होते हैं, यूट्यूबर होते हैं, या लोगों को अट्रैक्ट करने की पावर ऐसे लोगों के अंदर बड़ी गजब की होती है। लेकिन सूर्य और शुक्र का नियरेस्ट कंजक्शन नहीं होना चाहिए। मेरी बातों को आप गौर से सुने। जो लोग स्टडी करना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी की, एस्ट्रोलॉजी को सीखना चाहते हैं, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी एक डीप साइंस है। 25 इयर्स हो गए हैं मेरे को एस्ट्रोलॉजी में और still I am a student of astrology. तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, अगर सूर्य और शुक्र सात डिग्री के घेरे में हैं तो शुक्र कंबस्त हो जाएगा, उसका इम्पैक्ट आपके ग्रस्त सुख, दाम्पत्य जीवन, लग्जरी, भौतिक पैसा, इन सब चीज़ों में पड़ेगा। लेकिन अगर सूर्य और शुक्र 11-12 डिग्री के, 13-14 डिग्री के घेरे में है, दूर है शुक्र सूर्य से, कम से कम 10 डिग्री से दूर है, तो आपकी मैरिटल लाइफ में इतना बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन फिर भी आपको अलर्ट होकर चलना होगा। और ऐसे लोग इन्फ्लुएंसर, बॉलीवुड, हॉलीवुड से आ, पैसा कमाने वाले या एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़कर कुछ ना कुछ पैसा अर्न करते हैं। अब मंगल शुक्र की अगर युति होगी तो ऐसा नेटिव शुक्र से मांगलिक हो जाएगा। अब देखें मांगलिक भी दो तीन तरह के हैं। एक तो लगन से मंगल कहाँ पर है, और दूसरा चंद्र राशि मून साइन से मंगल कहाँ पर है, तीसरा वीनस से मंगल कहाँ पर है, क्योंकि दाम्पत्य सुख का जो डोमेन है वो वीनस के पास है। अगर शुक्र और मंगल की युति है, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, सॉरी टू से ऐसे लोग करेक्टरलेस होंगे, ऐसे लोग अपनी वाइफ के प्रति या अपने हस्बैंड के प्रति ऐसी लड़कियां वफादार नहीं होंगी, मल्टीपल अफेयर्स होंगे, शादी से पहले भी शादी के बाद भी, मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। Egoistic nature, stubborn nature spouse को लेकर बहुत ज़्यादा होगी अगर वीनस और मार्स का कंजक्शन होगा, यानी कि शुक्र और मंगल की अगर युति होगी। अब यही शुक्र और केतु की अगर आप युति लगा लें आपके बर्थ चार्ट में, किसी भी ज़ोडिएक साइन में किसी भी हाउस में है, लेकिन वो सात डिग्री के अंदर है, तो आपकी सेक्सुअल लाइफ ज़्यादा अच्छी नहीं जाएगी, आपके स्पाउस के साथ रिलेशनशिप ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे, किसी कारण आपको स्पाउस से दूरी में रहना पड़ेगा। हो सकता है पैसा बनाने के लिए आपका स्पाउस इंडिया में, आप यूएस में जॉब कर रहे हैं, पाँच सात साल दस साल जवानी के पंद्रह साल वहीं निकाल दिए पैसा कमाते, पंद्रह सालों में पंद्रह बार मिले, साल में एक महीने के लिए आए, मिले और वापस चले गए। अगर शुक्र केतु इकट्ठे हैं तो something is there which will create a you know bad situation और you can say there is a chances for separation, divorce होना, सेपरेट होना, या कार्य व्यवसाय के संबंध में स्पाउस आपका इंडिया में है, हस्बैंड लंदन में है, हस्बैंड दुबई में है, हस्बैंड अमेरिका में है और वो साल में एक दो बार मिलते हैं, इसको भी हम सही तरीके से वैवाहिक सुख नहीं मानते। शुक्र का केतु के साथ बैठना हॉरोस्कोप में आपको आइसोलेट करता है अपने स्पाउस के साथ, आपको डिटैच करता है अपने स्पाउस के साथ। शुक्र केतु का कंजक्शन ऐसे लोगों में सेक्सुअल पावर बहुत होती है, सेक्स करने की प्रवृत्ति बहुत होती है, चरित्र ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन ऐसे लोग जो होंगे वो बहुत ज़्यादा जिसको बोलते हैं कि स्पाउस के मामले में अनलकी होंगे, दाम्पत्य जीवन के मामले में अनलकी होंगे। अफेयर्स हो सकते हैं, लिविंग रिलेशनशिप में रह सकते हैं, जहां पे फेरे लिए नहीं वहां पे प्रॉब्लम आई नहीं, क्योंकि Venus Ketu is in conjunction. So शुक्र का आपके बर्थ चार्ट में बहुत बड़ा रोल है गाइस। वीनस अपना साइन चेंज कर रहे हैं 25 APRIL 2024 को, पाइसिस को छोड़कर एरिस में जा रहे हैं। 19 मई तक वीनस जो है वो एरिस में ही गोचर करेंगे। 25 APRIL से 1 मई तक गुरु और शुक्र की युति हो जाएगी, लेकिन गुरु डिग्री के लिए बहुत आगे बढ़ चुके हैं तो इसको सही तरीके से हम कंजक्शन या युति में नहीं लेंगे। तो 25th APRIL to 19th May Venus, uh, transit in Aries sign ruled by Mars, क्योंकि जो एरिस साइन है उसके जो लॉर्ड हैं वो मार्स हैं। अब मैं अपने नए व्यूवर्स को ये बता दूं कि मेरी प्रेडिक्शन आपके असेंडेंस के बेस पर है। लगन राशि को अपने माइंड में रखें, मेरे वीडियोस को सुने, you will definitely get some information related to Venus transit in Aries sign. So अब बात करते हैं Libra ascendant की। लगन के लॉर्ड हैं वीनस, सेवंथ हाउस में ट्रांजिट करेंगे। डेट होगी twenty fifth of APRIL 2024 to nineteenth May 2024. This whole time brings a lot of positivity for you. You will make a lot of money, name, fame, prosperity. You will get wonderful spo-, uh, support from your life partner. If you are single, there is a strong chances for mingle कि आपकी शादी हो सकती है। अगर आप अकेले हैं, बैंड बाजा बारात बजने वाला है आपका। वीनस का ट्रांजिट सप्तम भाव में डेली इनकम आपकी बढ़ाएगा, स्पाउस के साथ ताल्लुकात आपके अच्छे होंगे। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में है तो वहां से थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आएंगी। आपके चरित्र के साथ क्वेश्चन मार्क लग सकता है, आपकी कोई चोरी पकड़ी जा सकती है, लेकिन लगन पर शुक्र की सब राशि पर दृष्टि होने की वजह से आप किसी भी मेजर प्रॉब्लम में नहीं फंसेंगे। अगर कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे बनेंगे तो डिवाइन ग्रेस की पूरी सपोर्ट आपको मिलेगी। अनमैरिड लोगों के लिए ट्रांजिट अल्टीमेट है, इन्वेस्टर्स के लिए अल्टीमेट है, नए बिजनेस पार्टनर्स आपको मिलेंगे, बिजनेस में प्रमोशन इंक्रीमेंट आपको मिलेगा, डेली इनकम आपकी राइज होगी। Twenty fifth of APRIL 2024 to nineteenth May 2024 is excellent time for you in the terms of your personal life, in the terms of your professional life.
मैरिड है, स्पाउस के साथ अगर ताल्लुकात आपके अच्छे हैं तो स्पाउस से, इन लॉस से आपको भी बहुत बड़ी सपोर्ट यहाँ पर मिलने वाली है, क्योंकि शुक्र की एक राशि आपके अष्टम भाव पर है जो इन लॉस का हाउस है, और एट्थ हाउस का लॉर्ड होकर सेवन्थ हाउस में गोचर करना, ये भी हो सकता है आपके ब्रदर, आपके brother in law, father in law के साथ कोई आपकी पार्टनरशिप हो जाए, कुछ इनहेरिटेंस या कुछ गिफ्ट या कुछ कैश आपको आपके इन लॉस से मिले। Something is there which will make you happy related to your relationship with your in laws. लेकिन आपको अपना चरित्र नहीं खराब होने देना, करेक्टरलेस आपने बिल्कुल नहीं बनना, क्योंकि इस ट्रांजिट में ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको मिलेंगी अगर आप मैरिड हैं कि आपका कोई अफेयर स्टार्ट हो सकता है या कोई आपको लाइन मार रहा है, आप किसी को मार रहे हैं। इन सब वाहियात चीज़ों से बाहर निकल के सिर्फ अपने काम की ओर ध्यान देंगे तो things will be wonderful for you. अब बात करते हैं SCORPIO ASCENDANT की। SCORPIO ट्वेल्थ हाउस की लॉर्डशिप वीनस के पास है, सेवन्थ हाउस की लॉर्डशिप वीनस के पास है। वीनस का गोचर होगा आपके छठे भाव में। डेट होगी twenty fifth of April 2024 to 19th May 2024। Venus transit in your sixth house, aspecting is on your twelfth house. Venus का गोचर आपके छठे भाव में हो रहा है। काल पुरुष की कुंडली में यहाँ पे वीनस कंफर्टेबल नहीं है, लेकिन आपके डायनामिक्स के हिसाब से क्योंकि सप्तम दृष्टि ट्वेल्थ हाउस में होने की वजह से खर्चा बहुत बड़े चढ़ेगा। विदेश से कोई गुड न्यूज मिलेगी, फॉरेन में कोई जॉब या कोई कंपनी स्टैब्लिश आप कर सकते हैं, अच्छा खासा विदेश से धन लाभ होगा। फॉरेन एक्टिविटीज या फॉरेन ट्रैवल्स आपके लिए विंडो ओपन हो रही है twenty fifth APRIL के बाद। लेकिन यहाँ पर अगर आप अपने बर्थ लैंड पे हैं या बर्थ सिटी पे हैं जहाँ पे आपका जन्म हुआ है, तो कुछ प्रॉब्लम्स का सामना आपको फेस करना पड़ेगा। इस समय आपकी हेल्थ मैटर ऑफ कंसर्न रहेगी, मेंटल स्ट्रेस एंजाइटी बहुत ज़्यादा रहेगी, गुप्तांगों में कोई रोग हो सकता है, दाम्पत्य जीवन अच्छा नहीं रहेगा, मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम आएगी, बहुत केयरफुल और अलर्ट होकर चलना है। लेकिन अगर आप विदेश में हैं, आपका बर्थ इंडिया का है, आप ऑस्ट्रेलिया में हैं, आपका बर्थ ऑस्ट्रेलिया का है, आप इंडिया में या अमेरिका में हैं, then things will be better for you and you will enjoy lot of resources, lot of income and you will get good support from a spouse. But मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, शुक्र का गोचर छठे हाउस में, सिक्स्थ हाउस में is not very comfortable. Venus is not feeling comfortable in sixth house. तो थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आपकी हेल्थ से संबंधित या स्पाउस के साथ तू तू मैं मैं, कला क्लेश, या बिजनेस पार्टनर के साथ लड़ाई झगड़ा, या बिजनेस पार्टनर आपको कोई प्रेशर कर सकते हैं किसी चीज़ को लेकर, तो चीज़ को, सिचुएशन को बैलेंस में बना के चलेंगे तो things will be work wonderfully. Otherwise you will face lot of problems और लॉट ऑफ इश्यूज। कोर्ट कचहरी लीगल मैटर से दूर रहना है तो चीज़ें आपकी ठीक चलेंगी। इस समय में खर्चे की ओर बहुत ध्यान दे के चलना है। विदेश जाना चाहते हैं तो डेफिनेटली ये ट्रांजिट आपको सपोर्ट करेगा और फॉरेन में बड़ी अच्छी और बड़ी इजी आपकी सेटलमेंट हो जाएगी। बट फिर भी दशा किस प्लैनेट की चल रही है और आपके बर्थ चार्ट में वीनस कितने डिग्री का है, किस प्लैनेट के साथ कंजक्शन में है, किस हाउस में है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है।
अब बात करते हैं सेजिटेरियस असेंडेंट्स की। सेजिटेरियस शुक्र का गोचर आपके पंचम भाव में होने जा रहा है। 5th APRIL 2024 ऑनवर्ड से 19th मई 2024 तक VENUS TRANSIT in fifth house, आपके सेकंड हाउस के लॉर्ड हैं, आपके सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड हैं, आपके फिफ्थ हाउस में गोचर करके अपनी सप्तम दृष्टि से आपके इलेवेंथ हाउस को लाभान्वित करेंगे। You will make lot of money in stock market, you will make lot of money from speculation. आपका कोई नया अफेयर सजिटेरियस स्टार्ट होने वाला है अगर आप सिंगल हैं, या अगर आप शादी की, अ, यू नो प्लानिंग कर रहे हैं तो 25 APRIL के बाद आपको डायनामिक सपोर्ट करेंगे, आपको कोई अच्छा कंपेनियन मिल सकता है, आपकी love life on the track हो सकती है। You will spend wonderful time with your kids if you are married, you will spend wonderful time with your spouse. Your creativity create magic and you will make lot of money from stock market. From 25th of APRIL to 19th May, this will be excellent time in the terms of money. Uh, money. This is an excellent time in the terms of getting support from your friends and well-wisher. This whole time brings a lot of positivity, name, fame, prosperity. Your debts will clear, your health will be fine, and unemployed guys will get job. Overall, VENUS TRANSIT in fifth house. Venus is very comfortable in fifth house, and you will bless with a lot of financial gains, and you will get big support from a spouse or your lover. शुक्र का गोचर पंचम भाव में लाभ, उन्नति और सक्सेस लेकर आ रहा है। इंट्राडे स्टॉक मार्केट, कमोडिटी आपको बहुत ज्यादा लाभ देने वाली है। अच्छा बड़ा धन लाभ सजिटेरियस आपको यहाँ पे मिलने वाला है। अफेयर्स की ओर बिल्कुल ना जाएं, अगर मैरिड है, सिंगल है तो जरूर जाएं शादी प्लान करने के लिए, बट ओवरऑल किसी को चीट ना करें। बच्चों के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हो जाएंगे। दोस्त, भाई, बहन, बंधु जिनके साथ आपके रिश्ते खराब थे, शुक्र की सप्तम दृष्टि इलेवेंथ हाउस पे पड़ने की वजह से वो आपकी ज़िंदगी में वापसी करेंगे, या आपके थोड़े से प्रयास करने से आपके रिलेशनशिप आपके वेल विशर्स के साथ अच्छे होंगे। So stay cool man, thank you for watching my video, thank you for your love. नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, जय हिंद।